नमस्कार्ट आमी शब्बशाची भालो थाकुनेर एई पोर्वे आपनादे शब्बशाची आमी शब्बशाची भालो थाकुनेर एई उनुष्ठाने आमादे एतोदन चलेर बा आमादे उत्तोर पुर्वान चल बा आर्षामेर बिशिष्ट्टो चिकित्छोक देर आमादे मुधिन ये आर्षी एबं आमादे जानी आजकेर दिने आजकेर आजकेर लाइफस्टाइल आजकेर जे प्रधिशुकितार दोड। एकने शारीदिक भावे भालो थाकार्टा बिराट बड़ो थे चेलेंजीर बेपार। टाइ आमादे भीटी भीर पक्खोते के आमादे चाई जे आपनेर सबाई भालो थाकुन आमादे भालो थाकी। ताइ आमादे बिशीष्टो प्रती नियोतो आमादेर शेबा करे जाच्छेन, तादा प्रती दिन तादेर हस्पीटेल होग, तादेर प्राइबिर प्रेक्टिस होग, जो सब जाएगाए, तादेर जे शेबा, शेई शेबार माध्धोमे तारा मनुषके जेभावे उपक्रितो करचेन, आमरा चाई, आमा एकेक जोन डाक्तार गेखने निया शी, एबं एकेक ता बिशेश रोगेर उपर आमरा आलोचना कोरी, आजके आमादेर स्टूडियोते जिनी उपस्थित, ताके एक डाके शुदु बराकबत्तोकाई नाए, उत्तरपुर्भान चलेर जनकन ताके चेनेन, आजके बराकबत पुस्तिर ट्रएचन, डक्तर रोवी कानन, उत्तरपुर्भान चलेर बिशिष्टो करकोर ट्रुग बिशेशब्को, कैंसर, एई एक्टा सब्दोई आमरा जानी, आमादे जे भालोथाकार भीट्ट, एई भीट्टा के नारिये दाए, क्योर कैंसर होय छे, एमान जोदी कैंसर बाँ करको ट्रुग, अनेक ता एक चिकिछा, एक चिकिछा अनेक ताई उन्होत्तर होय छे, अनेक इम्प्रोब्मेन्ट होय छे अमादेर मेडिकल साइंसेर, एक तो बेशी उत्तरन एर फुले, आजके केंदु शेही आतंकोटा अनेक ताई केटेगे छे, आमादेर म आमन्त्रुन जानाई एखाने एबंग आमरा जानी डक्टर रोवी कान्नान जिनी दिर्खो दिन थेके एक दोशो केरे बेशी समय थेके आमादेर बडाकुबत्त का सहो एई आमादेर आस्पार से समगर अंचल के तीनी तार परिशिवा प्रदाम करे जाच्छेन एबंग शिल्चोर कैंसर होस्पितल एई जे कैंसर होस्पितलेर जे गरे उठा आजकेर जे कैंसर होस्पितल एबंग शबार एखाने गिए जिवन शोई लित एक्टन मुक्ति लाभेर जे आर्षार्ष जे चलाफेरा कोड़ार जे शेई एक्ता मस्रिन पत कोड़े तुल छेन एरके छने तार अबदान अबस्ट्रोई अनुशिक आच्छो ताई आमरा आचके किछु कथा बल्भो आमरा दर्ष्रक बुन्तु देर उद्देशे बोले राखी आमरे बिशिष्टो अती शुविदार थे आचके आमरा बांगला हिंदी एमां इंग्रेजी सब भार्षाई मिस्री दुफाबे आमरा कथा बल्भो सारेश्चा थे शर आमरा प्रथमी चोले जाच्छी आपनी दिर्गो दिन थेके बहुत सालों से यहां पे काम करने हैं मोर देन वन डिकेट शो नाओ युवर सो पोपुलर एमांग दा पीपल और पोपुलर नट फोर अल्ली बाई योर नेम बाई योर नेम बाई दा वे ओफ योर सर्विस सो शार आमरा एक्टा वेपार तो खुब पोरिशकार जे मानुशेर मध्धे शाधरन जनगोनेर मध्धे कैंसर सब्दोटा करकोट रूट एटा बोल्ली मानुश आतंको ग्रोश्त होये पोड़े परिवार में किसी का अगर कैंसर हो या होने का कोई चांसेज है उसी में लो इतर ठीक शुत्रपत तक अग्धे रूट कास शोर्स एक रूट कास से पहले में बूलना चाहूंगा एक मारातमक रोग नाई हमारा भॉय कैंसर का नहीं होना चाहिए हमारा भॉय कैंसर को पकड़ने में देरी होने का है अगर आरंबे स्टेज में कैंसर को धरेंगे तो क्योर रेट्स अर ऐस हाइस 90 परसंट और 90 परतिशन से ज्यादा लोग शुस्त हो जाएंगे कैंसर क्यों होता है कैंसर एक लाइफटाइल का बिमारी है और इसका हमारे लाइफटाइल को अगर देखेंगे सबसे बड़ा कारण तमबाकू है whether you smoke या आप चबाएंगे या सनुख करेंगे तंबाको को जिस प्रकार से भी आप यूज करेंगे कैंसर होगा तंबाको से कुछ भी अच्छा नहीं होता है उन्हीं कॉसे इलनस इस बीमारिया ही होती है तंबाको के कारण कैंसर भी होता है हार्थ प्रॉब्लम्स होते हैं लंग में प्रॉब्लम्स होते हैं खून के नलिया ब्लॉक हो जाती है ब्रहीन में स्ट्रोक हो जाता है पेरिफ्रल वाक्तर डिजीस होता है importance होता है, infertility होता है, daat problem होता है, I mean बच्चों में कान नाक में problem होता है, बहुत सारे problems है, तंबाकों के कारण, उन में से cancer एक बहुत बड़ा problem है, इसके अतरिक इस इस इलाके में सुपारी बहुत, it's a household business, सुपारी के कारण, सुपारी मुख के cancer का एक बहुत प्रमुक कारण है, मर्दों में इस area में मुख का cancer एक बहुत common cancer है, इसके लिए तंबाकों और सुपारी main culprit है, मजीरापाद, कुछ cancers में alcohol मजीरावी cancer का कारण है, तंबाकों को छोड़के भारत में cancer का एक बहुत बड़ा कारण है, infections and inflammation, अगर जरयू का cancer को देखेंगे, 100% जरयू का cancer, HPV नाम के किर्मी से human papilloma virus के कारण होता है, और ये sexual activity के कारण मर्द से महिला को ये infection होता है, पेट में cancer देखेंगे, तो एक infection है, helicobacter pylori, ये एक bacterium है, एक किर्मी है, जिसके कारण पेट में cancer होता है, liver में cancer होता है, hepatitis virus के कारण, hepatitis B, hepatitis C virus के कारण, North East में, कुछ communities में, नाक के पीछे का इस्सा नेजोफारिंग्स बोलते हैं, नेजोफारिंग्स का कनागा लैंड में, मीजोडायम में, मनीपूर में, बहुत कॉमन है, ये Epstein bar virus नाम के infections, so infections and inflammations, एन तंबाकू मिला के भारत में, about 60% से ज़्यादा cancers इनके कारण होते हैं, ये सब preventable causes है, इसके अतिरिक्ष, हमारा diet और हमारा physical activity, traditionally अगर देखेंगे, तो हमारा traditional Indian diet is a cancer-preventing diet, बहुत सारे सबजिया होते हैं, फाल होते हैं, हल्दी होता है, and then manual labor, physical work करते थे हम लोग, आजकल lifestyle बदल रहा है, हमारा diet भी more westernized हो रहा है, pizzas and pastas, उसके अतिरिक्ष, हम अभी we've come to an age, अगर हम एक TV देखना है, उठके जाके बटन भी दवाने नहीं है, बैठे-बैठे हम remote use करते हैं, so we become so, you know, computer में बैठके काम करते हैं, बच्चे, हम लोग चोटे होते हैं, we used to be on the streets all the time, exactly, cycle करते थे, swim करते थे, पेड़ चड़ते थे, physical sports होता था, physical activity, आशकल बच्चे, computer, cell phone बैठके, you know, the whole lifestyle is changing, जिसके कारण बहुत सारे बिमारियां रहीं करें, diabetes, hypertension, cardiovascular disease, बच्चों का खेल कुद भी तो अभी video game में होंगे, exactly, so जिसके कारण cancer का risk भी बढ़ जाता है, महिलाओं में breast cancer का risk, breast cancer का incidence बढ़ता जा रहा है, अगर 30-40 साल पहले breast cancer का incidence देखेंगे, एक लाट लोगों में 7-8 लोगों को भी प्थन में cancer नहीं होता, अभी भारत में कुछ-कुछ cities में एक लाट में से 30 लोगों से ज़्यादा महिलाओं को breast cancer, breast cancer का risk बहुत तेजी से बढ़ रहा है, इसका एक promote car, it's a lifestyle, you know, diet, में हार्मोन बनता है जिसको estrogen बहते हैं, estrogen क्या करता है, महिला के characteristics को बढ़ाता है, and typically जब बच्ची का period शुरू होता है, और जब periods खतम होता है, इस बीच में शरीर में estrogen बनता है, from menstruation, menarchy to menopause, menstruation शुरू होने से, बंद होने के period में, and 30 साल पहले बच्ची का period शुरू होता था, 14-15 साल में, आज कर आप देखो के बच्ची का 8 साल, 9 साल में period शुरू हो जाता है, 10 साल में तो ज़्यादा तर बच्ची का शुरू हो जाता है, because diet बदल गया है, we are no longer into a traditional Indian diet, meat होता है, rich food होता है, and then physical activity कम होता है, so, जिसके करण progressively age of menaar की menstruation period शुरू होने, कमासिक शुरू होने का age progressively घटता आ रहा है, so, क्या होता है, the estrogen का period जहां 15 से 45 या 40 पचास साल तक होता था, अभी 9-10 साल से 40 या 50 साल तक होता है, जिसके करण estrogen का exposure time ज़्यादा होता है, जिसके करण थन का cancer का रस्क बढ़ता है, basically, it's a lifestyle disease and it's a preventable disease. अच्छा, आप मेंली बोलना चाहरे कि या लाइफस्टाइल के वज़े से होता है, और मेंली, main cause is the tobacco. तबाको बहुत बड़ा कारण है, tobacco, arreca nut, infections, inflammations, alcohol, and then diet and exercise. Sir, अब जो पहले बोले कि cancer is not so dangerous, if it is detected early, तो लेकिन इसको कैसे detect हो सकता, इसका symptoms क्या हो सकता? So typically हम बोलते हैं, seven warning signs of cancer. So क्या होता है, हम सब अपने शरीर से परिचित है, शरीर कैसे लगता है, कैसे function करता है, हर एक आदमी का या महिला का, शरीर का functioning and appearance unique होता है, तो शरीर में कहीं पे अचाना, एक छोटा सा घोटा, एक lump बन गया, पहले lump नहीं था, फ्थन में एक lump बन गया, ठीक है? So जो normally lump नहीं था, अचाना, एक lump बन गया, मतलब one cause could be a cancer, important thing is, इसके लिए एक डॉक्टर को जाके दिखाना अती आवर्शक, हमें नहीं बोलना, यह कुछ नहीं है, lump है मतलब डॉक्टर को जरूर जाके दिखाना है, दूसरा, सबके मुक में घाव होता है, पर क्या होता है, साथ दिन, आट दिन, दजिन में सूख जाता है, अनौन हीलिंग अंर, कुट बी अके रकेंजर, नाव ऐर आदमी का, पाइखाने का, एक क्लियर हपीट होता है, कोई एक दिन में एक बार करता है, कोई दिन में दो बार करता है, इन सम क suburbs, दो दिन में एक बार होता है, unexplained diarrhea, unexplained constipation कोई भी bowel habits में change could mean a cancer खासी जुकाम होता है चनलनी सूख जाता है ठीक हो जाता है दर दिन हो गया, दो सप्ता हो गया, तीन सप्ता खासकर smokers में खासी कम नहीं हो रहा है could mean a cancer गले में खराश होता है, आवाज बदल जाता है अगें लरेंजाइटिस ठीक हो जाता है, यह भी ठीक हो जाता है पट आवाज बदला है दो, तीन, चार सप्ता आवाज बदला ही है और सनेर हो जाता है that could mean a cancer नॉर्मल ब्लीडिंग मनुश्य में केवल मेंस्ट्रूल ब्लीडिंग है मासिक के समय जो ब्लीडिंग होता है यही एक नॉर्मल ब्लीडिंग है इसके अलावा शरीर के किसी भी भाग से ब्लीडिंग होना अबनॉर्मल है खासी में ब्लड आना, नाक से ब्लड आना पाइखाना, पिशाब में ब्लड जाना menstruation के अलावा bleeding होना sexual activity कहीं शरीर के किसी भी भाग से अगर bleeding होता है cancer एक कारण हो सकता है हमें नहीं बोलना यह TB है अक्सर लोग बोलते हैं खासी आता है यह TB है ऐसा नहीं जाके doctor को दिखाना है investigate करना है unexplain loss of weight कोई वज़ाय नहीं है वजन कम होता है unexplain loss of appetite खिदा लगता नहीं है भुक मिट जाता है फिर low grade fever बना रहता है बुखा रहे हैं बुखा रहे हैं फिर खाना खाते हैं हमको तो खाते समय खाने का ऐसास नहीं होता है पर हमको लगता है कुछ अठका है, गिलना है, गिलना है, शरीर में गले में हमेशा कुछ अठका हुआ लगता है, एक foreign body sensation है, could mean a cancer. शरीर में जब भी कुछ problem होता है, शरीर उसके लिए कुछ warning देता है, हम सब busy रहते हैं, इसको भूल जाते हैं, ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, तो अकसर जो cancer हम आरंबिट stage में पकड़ सकते हैं, advance हो जाता है, what we must remember is, हमारे शरीर के functioning में कोई भी unexplained change ह हो या शरीर के appearance में कुछ भी unexplained change हो, it needs medical attention at the bottom line. And doctor का advice लेना चाहिए, Salih sir. दोस्टर बुण्धुरा, आपनारा निष्चोई आमादेर बिश्ष्ट होती थी, Dr. Kannaner कास्तेके आपनारा जानते पारले, आपनारा ख्याल कोरे शेन निष्चोई, जे कैंसर बा करकोर्टर बोल्लेई, आमरा जिभावे भोहे कातोर होए उठी, जीवन्टा जनों बिभीषिका महय होए उठी, ठीक शेरकुम बेपाट्टा नाए, कैंसर्ट का शेर मारम्ब्यादी नहाए, कींतु औरैक्टे जोरी शेता धरा परे थाहले किंतु मारत्यका कार धारम कर थी बाठे मुंध्य प्रेमिनर्य स्टके ये सेचा जोरी धरा परे आमरा जोगी डाक्तायर परामस्र नहीं, ता होलेकिन्तु जीवणटा एतो विभीशिका महाई हो इठार कुना कारूम नहीं एबं किछो-किछो लखन रोय गेच्छे, सर जेटा बोल्लें, एबं ए लखन गुलो के जोडि आमरा ठीक मतों आमरा शेगुलोर ब्रेपारे साब्धाहता अबलोम्मन कोडी, आमरा साथे-साथे ये लखन गुलो धारा परल्ले, डाक्तर पोड़ामस्र नहीं अभवहिला ना कोडी, ता होले अभश्षोई कैंसर रुख ठेके आमरा मुक्ती पेते पारी आमरा कोधा बलवो, आमादे विशिष्ट होती थी, डाक्तर रुभी कन्नाने स्थे कैंसर बिश्वयारो नेक की छुँ, निचेक्ट छुट्ट विग्डपन बिरुती संगे थाकुन। अलकाई आराखी, ओ पाकी ने, आमर साथे कोई रोना चला की, ओ पाकी ना, आमर साथे कोई रोना चला की पोजले, पापोक मैटने, आवा प्रामिस के आपोकार, एबार शिल्चोरे प्रोथम शारेर बिभीन नो ब्रेंडर सार्वी सिंगर फ्रेंचाइजी, महेंद्रा फस्ट चॉइस, ए माल्टी ब्रेंड सार्वीस सेंटरे उत्ता धुनिक जन्त्रोपाती, ट्रेंड तेक्निशियंस एन्ड कस्टोमास सपोर्ट एग्जीकियोटिव्ज दारा, ओती जोतनो शहो करे, शब्धोर्नेर सार्वीसीनेर काच करा है ता छारा, शब्धोर्नेर गारीर फोलिखाने रिखा शहो, स्प्यार पार्ट सेर मात्थो में गारीर मेरा मती शोजुग रह छे 24-7 ओन्लाइन बुकिंग एवं रोड साइड असिस्टेंसेर शुभी दारह छे, ताई आजी जोगाजु खोरोन अधित्री सर्वेस चिरुकंदी रोड राम्नोगर शिल्चर 788-003, फोन नमबर 80113-31777, 87219-26530, email id adittiservice.2017 at gmail.com प्राण फ्राइट पेस, पैकेट भड़ा पागला मिया रियस्क ये, भेंगे जापे बाबारा, कि इच्छो आवे नमा, भेंगे जापे बाबारा, कि इच्छो हावे नमा, भेंगे जापे बाबारा, कि इच्छो हावे नमा, भेंगे जापे बाबारा, कि इच्छो हावे नमा, शोमुए के पीछे फिल एभाबी ठीके थाके आरेफल डोर भार्जिन रेजिन एबंग युनिफार्म स्ट्रक्चरल डिजाइनर कारोने आरेफल डोर मजबुद बेशी और ठीके ओ बेशी इच्छु हावे नावाण आरेफल यू पीविसी डोर समयर प्रतित दोंदी जोतिस संक्रातो जेखुनो समोष्षा समा दाने एखन तेगे शिल्चोर करिम गण्जो और लाला शोहरे पाथ्छेन जोतिस सम्राठ सितांग्षु आचार्जो MA, MFIL, MWAS, MARP, ग्रहाचार्जो, जोतिस स्याचार्जो, जोतिस भारोती, जोतिस सरस्षोती, सर्ण कमल, सर्ण प्रदक प्राप्त जोतिसी सितांग्षु आचार्जोके शिल्चोरे पाथ्छेन ICICI Bank Building प्रेम तोलाए प्रति बुद और रविबार एचारण पाथ्छेन करिम गण्जो और लालाशो हरे, करिम गण्जे पाथ्छेन प्रति मासे प्रथम शनिवार ताई, जोति संक्रांतो जैकुनों समस्षाए, परामस्षो ग्रहने आजी जुगा जोक्कोरुन जोतिसी सितांग्षु आचार्जो मोबाल नमबर 970-611-5846 बार 9435-4444-233 आमार चाई आधनेक स्लिम जिसाए आमार चाई स्थाइट तो, एक्षो परसेन खुन मुपतो नॉक्टाउन प्रजुक्तिते, ग्रुफ दिसाइने शाथ्थेर मुथ्थे, आमार चाई शप्नों पुरोने रीगल, एफोड़ेवल फानिचर एखाने हैला, उखाने हैला गाड़ी ते हैला, गाड़ी ते हैला, दे आले हैला आर एखाने उखाने हैलान दीते होगे ना आरेफेल नियेलू बीविन्नों साइज ओ डिजाइने नानारोंगेर अरम दयुक्छूल जेखने शेखने हैलान ना दिये एक बार बोशे ही दिखुन। आर एखेल जूल एबार बोश बेशोबाई। जिखुन। ओ, किशी तलाता तो मोई गिरेचे, ओ, किया नोंद प्राणा जो पिरे, आज जोलेर पान दे, आश दे तुमी आश ये शोरेरे तां दे तां दे, आश दे तुमी किशी तलाता तो मोई गिरेचे, ओ, किया नोंद प्राणाप जो पिरे, प्राणाप फिल्दा जेल सब्सक्राइब कर दोटर रोबी कान्ना निश्चाते सर कैंसर लेके हम बात कर रहे हैं आपसे कुछ एडवाइस भी हमको मिल रहे है सेजेशन्स मिल रहे है और हम लोग का जो फीवर्स हैं इन लोग को आज आपसे बात करके हम लोग को बहुत फाइदा होगा आगे में तो जो रूट कॉज है वो आपने बताया सिम्टोमस भी बताया सो सर इसका ट्रीटमेंट कैसा हो जाए अर्ली स्टेज में अगर डिटेक्ट हो तो इसका ट्रीटमेंट कैसे हो सकता है कैंसर को ट्रीट करने के लिए हमें कैंसर को प्रूव करना है कैंसर को प्रूव करना है और प्रूव करने के बाद कैंसर कितना फैला हुआ है ये एसेस करना है सो प्रूव करने के लिए हमें एक चुटा सा मामशो का टुकडा निकालना है जिसको बायापसी बोलते हैं और एक समाज बहुत बड़ा भूल रहना बायापसी को बोलते ही लोग गायब जाते हैं तो केंसर च्छटरा जाएगा बायापसी से चाकू लगाने से च्छटराता नहीं है पहलता नहीं है अब दुनिया के किसी भी भाग में जाएंगे, लंदर जाएंगे, आमसे डाब जाएंगे, न्यू नूर्ट जाएंगे, बिना बायापसी का इलाज नहीं होते हैं जब तक हमको मालूम नहीं पड़ेगा क्या बिमारी है, हम कैसे इलाज करेंगे तो बहुत एमफैटिकली बोलना चाहूंगा कि बायापसी से कैंसर फैलता नहीं है बायापसी नहीं करेंगे, हमको मालूमी नहीं पड़ेगा इसने क्या बिमारी है दूसरा, कैंसर कितना फैला है, इसके लिए सीटी स्कैन करते हैं, अल्टरसाउंड करते हैं, इमेजिंग करते हैं, इसको स्टेजिंग कहते हैं सीटी स्कैन से या अल्टरसाउंड से कैंसर का डायगनोसिस नहीं हो सकता है कैंसर के डाइगनोसिस के लिए एक बायापसी जरूरत है कभी-कभी साइटालोजी कर सकते हैं पर कुछ सेल या कुछ टिशू निकालना जरूरी है बाकी स्कैन से या पेट से कैंसर का स्टेजिंग होता है कितना पहला है ये मालूम पढ़ता है कैंसर को टिपिकली स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3, स्टेज 4 पहला स्टेज, दूसरा स्टेज, त्रिती स्टेज, चौथा स्टेज करके चार स्टेजों में बाटा जाता है स्टेज 1 और स्टेज 2 को अरली बोलते हैं स्टेज 3 और स्टेज 4 को फैला हुआ या एडवांस्ट बोलते हैं स्टेज 1 में अगर कैंसर को पकड़ेंगे तो क्योर रेट जैसे मैंने बताया 90% से ज्यादा है स्टेज फूर पियांगर कैंसर को पकड़ेंगे मृत्यू का चांस 90% से जादा है आप समये ठीक बदल जाता है बहुत दुख की बात है कि जैसे अब स्थन का कैंसर लेंगे या मुख का कैंसर लेंगे स्थन का कैंसर अरगन है जिसको महिला रोज नहाते समय हाथ से फील करता ह एक छोटा सा गिल्टी भी होगा नहाते समय जरूर धरा जाएगा और हमारे हॉस्पेटल में महिलाएं आती हैं जिनके स्थन में 10-15 सेंटीमीटर साइज का एक नारिकोल होता है इतना बड़ा ट्यूमर लेके आने की कोई जरुरत नहीं है अगर 1 सेंटीमीटर या 2 सेंटीम लोग भी सौ मेंसे छुस नहीं होंगे तना असानी से धरा जाएगा नहाते समय गिल्टी में जरूम मुह जब आने की जरूरत नहीं है मैं कभी कभी मरीजों से बात करता हूँ आप इतना देर करके क्यों आते बोलते हैं मेरे को डर था आपके पास आएंगे तो आप बोल दो कि कैंसर है मेरे पास नहीं आओगे तो ये कैंसर नहीं रह जाएगा क्या मेरे पास आओ नाओ कैंसर कैंसर है तो जल्दी आना चाहिए जल्दी आकर जल्दी पकड़ने से लोग डरते हैं तो फिर एस्टेज में मृत्यून से फिर स्टेज में फेलें हुए स्टेज में नहीं होगा आड्वांस दिए फिर स क्लहा सुझकल से युव इंटिर प्रोड़ ऊपने श्स्ट रहेंगे Sir, if it is detected in stage 1 or stage 2, how he or she is cured by medicines or surgery? Right, so cancer के treatment के लिए टिपिकली तीन इलाज हैं, surgery यह शल्य चिकिट्सा, chemotherapy जिसमें दवाई देते हैं, injection यह ताबलेट के जरीए, और radiation therapy, एक radiation machine के नीचे लिटा के, high energy radiation देते हैं, Now, chemotherapy, surgery, radiation के अलावा और कोई तरीके से cancer का treatment नहीं हो सकता है, अगर कोई बोलता है, हम जड़ी बुटी से, ओज़ा से, पूजा करके, प्राना याम करके, यह सब बेवकुष यह हो, इस सबसे cancer का treatment नहीं हो सकता है सर्जरी में क्या होता है, कैंसर को काट के निकाल देते हैं, अगर मुक में छोटा सा घाव है, आदा सेंटीमीटर का घाव है, उसका जो सरजरी होगा, छोटा सा सरजरी होगा, अगर stage 4 का मुक में cancer, इतना बड़ा cancer है, यहां छेद हो गया, बाहर में भी आ गया, तो जब operation करेंगे, मुक का पूरा भाग निकालेंगे, जबड़े का हड़ी निकालेंगे, शायद माकसला निकलेगा, बड़ा सा सरजरी होगा, फिर उस घाव को जो छेद हो जाता है, उस उतना छोटा सरजरी होता है, उतना failure का सांस छोटा होता है, आप समझे हैं, सो सरजरी में पहले सब क्या होता था, अगर पैर में cancer है, पैर को काट देते थे, ब्रेस में cancer है, ब्रेस को काट देते थे, साउंड बॉक्स में cancer है, साउंड बॉक्स को काट देते थे, आज कल हम यह थोड़े से समझदार हो गए हम समझते हैं कीमो तरफीज CAS से CERG事 का इलाज जोड़ेंगे तो ज़रूरत नहीं है स्थन में कैंसर स्थन को काट, दोपयर में कैंसर ए पैरस को काट, ऐसा नहीं है आजकर हमसमें आरगन अजन काउन जहाते parece कि अधार्न में काउन निकाल के इलाज कर सकते हैं, इसके लिए we practice what is called multimodal therapy, कभी भी आप cancer होता है, operation के लिए surgeon के पास जाओगे, surgeon operation नहीं करेगा, या chemotherapy के doctor के पास जाओगे, वो दवाई नहीं देगा, हर मरीज के लिए इलाज शुरू करने से पहले, सारे specialities के doctors को, surgeon, medical oncologist, radiation oncologist, pathologist, radiologist, सबको मिलके इसको एक tumor board बोलते हैं, हर एक मरीज का treatment का plan होता है, उस plan के हिसाब से chemotherapy या radiation या जो भी इलाज का sequence होगा, वो plan करके planned treatment deliver करते हैं, इससे क्या होता है, एक तो organs बच जाते हैं, organ निकालने की जरुरत नहीं होती है, दूसरा, हर एक मरीज के इलाज में बहुत सारे लोगों का सो treatment given through a multi-moral approach, is far superior to an ad hoc approach. And another important part is there sir, in which situation you feel that patient is at third or fourth stage? So, जब हम staging test करते हैं, CT scan करते हैं, ultrasound करते हैं, stage 1 मतलब जहाँ पे शुरू हुआ है, वही पे चांसर है, छोटा है, stage 2 मतलब जहाँ पे शुरू हुआ है, वहां से रिजनल ग्लांज में पहल गया है, stage 3 मतलब और थोड़ा फैला है, stage 4 मतलब पूरा फैल गया है, so cure की बात करेंगे, stage 1, stage 2, and कुछ stage 3 में patient cure हो सकता है, stage 4 में chances of cure is very low. Sir, यह cancer के बारे में जब जबी सुनते हैं, तो chemotherapy is a common concept, chemotherapy मतलब cancer हुआ है, chemo देना है, तो what is the role of chemotherapy? Chemo therapy सारे cancer के लिए नहीं लगता है, और सारे cancer में सारे stage के लिए नहीं लगता है, कुछ cancers के लिए chemotherapy लगता है, कुछ cancers के लिए chemotherapy लगता नहीं है, कीमोतेरपी जो कैंसर जो माननीजे मुक में या स्थन में या हड़ी में कैंसर शुरू हुआ शुरू में स्टेज वान और स्टेज चुमें उसी औरगन में सीमित रहता है उसके बाहर जाता नहीं है पर एक छोटा सा एक सिंटीमीटर के साइस के ट्यूमर में भी कुछ सेल्स गिर के ब्लड स्टीम के जरीए शरीर के बाकी भाग में चले जाते हैं जो स्टेजिंग इन्वेस्टिगेशन में पकड़े नहीं जाते हैं अगर अल्टरसाउन में एक ट्यूमर पकड़ना है कम से कम एक संटीमीटर का होना है CT scan में एक tumor पकड़ना है कम से कम एक centimeter का जो 2 mm का tumor होगा वो किसी भी test में पकड़ा नहीं जाएगा 2 mm से छोटा tumor होगा तो पकड़ा ही नहीं जाएगा तो chemotherapy उन cancers के लिए देते हैं जहां पे ऐसे फैलने का रिस्क बड़ा होता है उस stage के लिए जहां पे conventional test में नहीं मिलने पर भी हम सोते हैं शायद cancer फैल गया सो systemic बिमारी के लिए chemotherapy देते है जो बहुत छोटा localized बिमारी उसके लिए chemotherapy ज़रत नहीं केवल surgery या केवल radiation से इलाज होता है radiation and surgery local disease के लिए है chemotherapy फैले हुए बिमारी के लिए या फैले हुए बिमारी होने का शक के लिए है और radiation भी local disease के लिए radiation इस भाग में cancer है केवल उस भाग का इलाज होता है तो सर जो भी treatment है वो chemotherapy radiation surgery है no medicine is there medicine है chemotherapy medicine है oral में कुछ ऐसा oral chemotherapy हम orally भी दे सकते हैं कुछ chemotherapy injectable भी होता है that depends normally जो disease में जैसे treat होता है वैसे तो possible नहीं है जैसे जैसे सिर्फ tablet capsule या syrup लेके हो जाता है वैसे tablets तो देते हैं chemotherapy के tablets है बहुत सारे tablets बहुत सारे chemotherapy agents tablet के पामे में हैं so tablets भी हम देते हैं आचा chemotherapy common concept है viewers का हम लोग का सभी का chemotherapy वो direct जो ray देते हैं कीमो थेरपी दवाई होता है injection या टाबलेट radiation रे देना है radiation मतलब एक machine में high energy produce होता है वो energy patient को देते हैं दोनों अलग है chemotherapy is medical treatment with tablets और injection radiation is radiation therapy radiation अब deliver करते हैं एक machine में radiation और chemotherapy का medicine है वो भी radiation को थो कीमो थेरपी का medicine हम इधर injection में या औरली बेते हैं radiation जो है जैसे light आता है ना ऐसे machine से light जैसा energy आता है chemotherapy और radiation combine कर सकते हैं chemotherapy अलग है radiation अलग है तब तो commonly यह बहुत ही wrong concept है for general people for us also chemotherapy radiation को ही chemotherapy समझते हैं radiation अलग treatment है chemotherapy अलग treatment totally different chemotherapy दवाई के जरीए या injection के जरीए radiation एक machine में radiation produce करते हैं और उस radiation light जैसे energy होता है उस light के energy को patient के उपर दिखाते हैं affected organ के उपर दोनों chemotherapy और radiation तेजी से डिवाइड करने वाले कोश विभाजन होता है ना cell division cancer cells तेजी से डिवाइड करते हैं करने वाले cells को chemotherapy भी मारता है radiation भी मारता है दर्शक बंदुरा एतों परामोर्षर बाएतों कोथा cancer संपुर्के अमादे धारोना अनेक्टाई बोदले छे cancer के निए आमणा भीतोग्रश्त भावे थाकी आजके आमणा देखलाम जे सर बोल्लें stage 1, stage 2, stage 3, stage 4 stage 1, 2 आंशिक भावे stage 3 तेह cancer patient संपुर्ण भावे शुस्त हुआर शेह संपुर्ण थाके जोदी ठीक-ठाक मदो डाक्तारेर परामोर्ष ने ओहाए डाक्तारेर चिकिछा ने ओहाए एबंग अनेके भेवे थाकें जे केमोधेरापी टा बुदले कुनो रेडियेशन बाविधर ने कुनो शेह संपुर्ण थाके अमादेर जोदी ठीक-ठाक भावे थाके ताहले किन्तु शत्ती आमादेर भालो थाकुने आजके जे अनुस्ठान बावा अमादेर दोईनन्नीन जीवने भालो थाकार जे प्रभण थाकार शेता आरो मस्त्रिन होए उडबे अमादेर आरो किछु कोथा बल्बो डॉक्टर रोभी कंदाने शोंगे आमादेर निच्छे आराइकबर शुट्व बिग्गपद भीरो थी शोंगे थाकुने वाव प्रभव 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 भावी आपनी हो भावी आमी हो नाम तकी आरेफल डिलक्स पाकेट वर्जीन नाट्रियले दोरी शोक्तों मोजबूत ओदिर खोसधाई चाचा आपोले चीला अपना डिलक्स पाकेट हाँ तलताओ मोजबूत तलताओ जूस आरेफल डिलक्स पाकेट रुपेज यार पुरी चाए अमि बोना दोल्गू थानगे थानगे धोल्गे आँमि बोना दोल्गू नोतुन छादा विश्कर कूटचाओ ताहुने प्राण जल्मूरी टेस्ट नाओ आशल ज़ा आशल मोरी नोतुने आर्टेट पाकेटे प्राण जल्मूरी टेस्ट करो नो तुन के छू फारूक, जी सर, वाई आइस क्या माजर प्लास्टिक सर्जरी सर, बुच नहीं हलो सर सर, वाई सर, फारूक केरे बीले और अनेक जामेला, और मतिगोतियो खोवेक्टा भालो ठेक्छे ना आई की एथ्ची, साब दस्के हारिक्या नी फारूक, देखते आको लेओ, जीनिश्किन्त भिन्न, आडे फिल्चाक, जन्मुतिकी जाक जूबीन, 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 एना अपना अलेची द्रिंक स्कीपार फानिशिंग, आरियन्टावार, फास्ट फ्लोर, उल्लाशकर दत्तो शरोनी, जेल्लूट, शिल्चार कोलकात्या, हैद्रवाद, नापूर, कानपूर, पाटना राची शोग, भारो दिन्दाना शोहरीर पोर एवार, शिल्चरे शोरूम खुल्लो स्कीपार, एखाने बाच्छेन, अत्तादुनिक मानेर घशा जनू रुखो करन, बाच्छेन, वनमातानो डिजाइनेर, ब्लाइ पेपर, उडन फ्लोरिंग, आधि, उन्ति, ताई घर के मनेर मतो करे शाजिय तूलते, आजी चले आशून, स्कीपार फानेशिंग, अरेहन टावार फार्स्ट फ्लोर, उल्लाशकर दॉक्त शोरूनि, जेल रूट शिल्चरे, फोन नमबर 03842-265-298, 94351-73723, 94351-93540. हाशी खैला या मेर गनिया ते, चलना जिवोनेर मिश्टी लद खे, मिश्टी, मिश्टी, दुष्ट दुष्ट पाशा उए हाम आते, हाश्य खैला बेची धात रोवीने तोरिते, मिश्ट शाय शोब जिडे महानार, जोले ठे थे तारून्य गति बद एशगस संडरोप छू सी शागरू, जालो ना संडरोप छू सी संडरोप तारून्य बाचो । शाप्थाने थेको मून खराप कोर गणा देने दोश पार फोन दीबे आर्टोटो दिन थेकी गेली की होतो किछी होतो ना शुदु बस चक्रिटा डड़े नितन अच्छा निल शर्टा कोई जेटा पुड़ो देख देर छे छिले तुमी जोखन काचे थाको ना तोखने शट्टा यावड तुमी प्रियो जोन्तोर धाकलेओ काचे थाकेदार इस बर्षो आरी इस बर्षो धरे राखते चाई आरे फेलो एट्रोप कारोन इन्ते ब्याबरीतो होये छे इन्सेक्ट्स रेपेलियंट मास्टर ब्याच जया पुकामा कुर्थेके प्रियोपु शाक्के राखे शम्पुनो शुरू किदो आरे फेलो एट्रोप आमानु दुरुखा करे कुरू unch्रु ब्याच करे अल्यव मां ब्रोप ब mam माम ओवर 5,000 दिजाइन्स and a certificate of authenticity jewelry comes home with bluestone.com दस्योप बंदूर आमरा फिरे आश्ची आमादेर भालो थाकुनेर एई परबे आज के कथा बोल्छी केंसर रोग नी करकोर रोग आमरा कोथा बोल्छी शिल्च और तथा उत्तर पुर्भाण चलेर बिशिस्टो करकोर रोग बिशिस्षक को डक्टर रोभी कंदाने शोंगे अमरा एतो खन होने कोथा शोंग लाम ए रोगे शुत्रपात की कोड़े होए लोखन की रोगम ठाके एट्चिक इच्छा की बाबे होए यह बड़े आमरा कोथा बोलव आरो किछी बिश्वय नी है सर अमरा देखे छी जे आमादे जे लाइफस्टेल शे लाइफस्टेल को तो बेपड़े अपनी प्रोथमी बोलें जे लाइफस्टेल के लिए कैंसर हो सकता है तो एक चीज हम लोग फोलो किया है कि बोला जाता है कि नौर्ट इस्ट में कैंसर पेशंट्स जादे हैं तो उसका रिजन एज आ ओंकोलोजिस्ट वाट इस यूर एक्सपरियेंसर तो भारत में सबसे जादा टोबैको कंजम्शन नौर्ट इस में होता है आप समझ रहे हैं तो इस आटमाटिकली फिट्स इन फिट्स इन विट्स पार्ट इन और देन कुछ इंफेक्शिंस नौर्ट इस में टोबैको कंजम्शन बहुत सारे वराइटीज हैं ठीक है हम खेनीच साधा तबाकू खाते हैं बीडी सिगरेट खाते हैं मिजरम में जाएंगे तो वो थाइबूर बनाते हैं ठीक है तो वराइटी बहुत सारा है बदेन सुपारी का कंजम्शन टोबैको का कंजम्शन नौर्ट इस में इंडिया में सबसे ज्यादा है दुर्भाग्य है कि संवारी के जरीए आता है अगर ही तो तुरा कॉण गोर्ड उय घशन ञाया के सांढा में दुर्भाग का अगर आप क्या कॉम्शन देखैंगे सारे थाईढाब को के कारन होने वाले था मौत का Cancer, Lung का Cancer, Khaddamedi का Cancer, Stomak का Cancer, Urinary Bladder का इस सब Tambaak के कारण होने वाले cancers है तो इसका trend क्या अभी आज के date में तो बहुत conscious है यह trend बढ़ रहा है कि तो क्या tries है So, अभी recently Gatch का result निकला है दस साल में एक बार survey करते हैं भारत में बहुत सारे प्रांतों में तंबाको का कंजबर्शन एक्शली कम हुआ है ASEM और तर्पुरा दो स्टेजसें जहां तंबाको का कंजबर्शन एक्शली इंक्रीज हुआ है और दुस इस अमैटर 預ड़ ग्रेंट इरे ग्रेट कंसर्ट आप जाएंगे छोटे छोटे बच्चे तमबाकू खाते हैं माँ बाबा अध्यापक स्कूल में तमबाकू खाते हैं तो बच्चे क्या सोचते हैं यही नॉर्मल है कहीं शादी में जाएंगे तो तमबाकू जरूर देंगे पान साधा तमबाकू अब तो तंबाकू के पैकेट में बिच्चू होता है साफ होता है सारे दरामने पिक्चरस है मैं अकثر पूरता हूँ शादी में तो फूल लाएंगे अगर बच्वी लाएंगे फ़ाल लाएंगे अची चीज़ा लाएंगे सांप और बिच्छू को क्यों हम साजी में लाते है तंबाकू हमारा कल्चर है तंबाकू हमारा कल्चर नहीं है 400 साल पेले भारत में तंबाकू नहीं था तो अगर भारत में तंबाकू नहीं था 39 में कहां तंबाकू कल्चर हो जाएगा कल्चर नहीं है जहांगीर के ताइम में जब पुर्टगाली लोग भारत में आए थे वो जब बादशाह के दरबार में आगे बादशाह के दरबार में सब कुछ था वो तो सोने का एरा था इंडिया में गोल्डन एज अफ इंडियन ग्रोथ भारत के दरबार में सब कुछ था तो उन्हों सूच रहे थे हम बा IQ को क्या देंगे अमरीका गए थे उन्हों दोबकु का swabaskar किया था भारत के बाद गजहा को उन्ही टबार डिया स्मोक करनी के लिए भारत जो बादिशा का जो टोक Soks माट था उसको डर था की यह लोग विद्यर से आए हैं बारशा को पॉईजन दे दे देंगे और हमारे ओपर कबज़ा कर लेंगे तो नोने बारशा को बोला आप इसको स्मोक मत कीजे बारशा तो बहुत जिग्यासू साओन हो तो हर चीज करना चाहता है हो मान ता Connect को बादशा के फिजिशन ने बोला तके आपको स्मोक करना है सीध बार्षा फैर में स्फट्राये infra फ्रचलित हो गया नाउट अ टीजिजज, घेः टमबा कु खाना एक बिमारे है अभी हो ह्ःटो खुका रिस्टूरिंच पन्वायगा आधडिया से चैन्सरेंश हेट ड्रहा से कैनसरे 70% of men use tobacco, more than 70% of women use tobacco, so, बहुत, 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 ओमनेवन, यह, so, it is a terrible thing, it is a terrible, terrible thing, इसके अधिरे कुछ infections भी है, some dietary patterns, my opinion is tobacco and supari, सबसे बड़े कारण है, North East में cancer के incidence का, तो इसका, इसका एक अधिरे किया lack of awareness भी है एसर्, yes definitely, लोग आप लोग तो करते हैं, awareness programs भी है आप तो लोग तो करते हैं, not enough, not enough at all, you, you guys can make a big difference, media में, newspapers में, television में, इसको spread करना भूछ है अभी जो सिल्चर cancer hospital है, तो अभी तो पूरे zone में एक ही main hospital है, तो इसका क्या status है, are you satisfied with all the facilities and infrastructure No, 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 we are not satisfied, we can do a lot better, but then cancer hospital has all the standard treatments available, radiation, chemotherapy, surgery, in India, which is not the surgery in many parts of the country, which is not the surgery, which is the microvascular, limb salvage, But in recent years, we have patients from abroad and other states, Yes, but our aim is to get patients from abroad, our aim is to get the cancer hospital, How many doctors do you have? We have a total of 9 of us, but we have a very strong team, If something is good with cancer hospital, we have our team, doctors, nurses, technicians, cleaning personnel, we have about 300 staff, and every one of them is a very important part of the team, That is proved already, and it is the team which makes the difference, it is not about any individual in the organization. So, sir, if we want to talk about cancer, then we will not complete three or four episodes, But somehow, we are compelled to end the show, The last part, we will talk about lifestyle, which is common people, Everyone has such a concept, that gastritis, skin problems, So, we are thinking about lifestyle, So, today, we will be very interested in the viewers, That lifestyle, we will get to know that, We will get to know that, but we are addicted, We will not get to know that, So, lifestyle related, what is your exact suggestion? To do and don'ts? Thambakus ko ka istamal mat kijijay, Sharaab mat pijay, Koixo bhi shariir me infection hota hey, Kooi bhi shariir me badlaah hota hey, Promptly medical attention seek keep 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 keep, Healthy khana khaayyay, Joaba nahi khana hai, Kaim nahi khana hai, Regularly exercise ki je, Walk ki je, cycle ki je, दोडिये, skipping कीजिये, physical activity हर उमर में, हर वेक्टी के लिए बहुत important है, खुश रहिये, सुखी रहिये Thank you very much sir and may God bless you in all concern of your life, thank you आप दिरगायों हो और जो awareness अब suggest किया है कि regarding NGOs and all the youths of this valley we should come forward for growing the awareness among the people, आपके पास हम लोग आएंगे और ये message भी हम लोग दे रहें, आमरा Dr. Ravikandana के सते आमरा जानते पार लम जे आमादेर जे सौचेतनों ता cancer के निये, शेता एखोनों sufficient नौए आमादेर एई उपत्यकार जारा NGOs रहेचेन, प्लाब, संगर्थन रहेचेन, पिशेश करे जुबोशम प्रदायर रहेचेन आमादेर एगी आश्रा उचित एबों अबस्वई, शार Dr. Ravikandana जेभावे समाजे सेबा करे जाचेन आपना जाराई आम्रा सभाई मिले, काज कोरते चाइबो, अबस्रोई तीनी दीखनित दिश करबेन, तीनी आमादे नेत्तरित्तो देबेन अनेकोनेक धन्नोबट सर्, आम्रा आपना स्वांगे आछी, अनेकोनेक धन्नोबट धन्न दक्षक बंधुरा, आम्रा आजके कथा बोल्लाम, दुरारुग्गो ब्याधिक कैंसर के निए, एकिन्टो आम्रा जानलाम, जे स्टेज 1, स्टेज 2, एबंग आंशिक भावे स्टेज 3 ते, शेटा दुरारुग्गो नौए, एबंग एक जन रुगी, जार कैंसर होचे, त ताइ, आमादेर एच्केर, एई प्रतिजुगीतार जोगेयो, आम्रा एई जी आमादेर लाइफस्टेइल, एटाके सुन्दर कोड़े गोड़े तुल्बो, एबंग आमादेर शुरीरेट दीके, आम्रा जदेश्ठवाबे नजर रागबो, ख्याल रागबो, कारुन शु अबार भालो चाई, ताइ भालो ठाकुन, अनेकोनेक धन्नवाद, नमस्कार.